मैं Chiranji Lal, associate professor, department of botany, S R R government PG college Kaladar Jaipur. आज हम बीएससी पार्ट थर्ड में, पेपर थर्ड में botanical gardens के बारे में अध्ययन करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं, botanical gardens are the institute that maintain the living plant collection of different varieties of plants, including the ornamentals, cultivated one, wild, medicinal, of economic importance, of geographical regions, of special interest etc. वानस्पतिक उद्यान ऐसे सजीव पादपों का संग्रह है जहां शुद्ध अथवा अप्रयुक्त दोनों ही प्रकार के अध्ययन की जानकारी प्राप्त की जा सकती है। अर्थात किसी स्थान विशेष पर अलग-अलग या एक ही प्रकार की परिस्थितियों में पाए जाने वाले पादप जब प्राकृतिक रूप से उगते हुए पाए जाए एवं इनका शुद्ध व व्यवहारिक प्योर एंड अप्लाइड दोनों ही प्रकार के अध्ययनों किया जाए तो ऐसे पादप समूह स्थान को वानस्पतिक उद्यान कहते हैं। एक बड़े botanical garden में विश्व के कई हिस्सों की पादप जातियाँ होती हैं। इनमें एक ग्रीन हाउस, एक पुस्तकालय, एक हर्बेरियम, एक अनुसंधान प्रयोगशाला अथवा अन्य कई महत्वपूर्ण संसाधन जैसे photographs, paintings, illustration, reprints, notebook और कई प्रकार के स्पेसिमेन भी होते हैं। अतः वास्तव में botanical garden वानस्पतिक उद्यान नहीं होकर बल्कि एक वानस्पतिक संस्थान अर्थात बोटेनिकल इंस्टीट्यूट होता है। विभिन्न पेड़ पौधों अथवा वनस्पति के अध्ययन में वानस्पतिक उद्यानों का महत्वपूर्ण स्थान है। इन उद्यानों में उगने वाले पौधों न केवल सुंदरता का द्योतक है, अपितु सुंदरता प्रदान करने के अतिरिक्त वानस्पतिक उद्यानों की उपयोगिता प्लांट टेक्सोनोमी, हॉर्टिकल्चर एवं प्लांट ब्रीडिंग के क्षेत्र में स्वप्रमाणित है। इन botanical gardens की सहायता से पौधों की पुनर्स्थापना एवं दशानुकूलन, खरपतवार के नियंत्रण एवं उन्मूलन तथा पोल्यूशन कंट्रोल इत्यादि का अध्ययन किया जाता है एवं शोध कार्यों के लिए विभिन्न प्रकार के प्लांट मटेरियल को उपलब्ध कराने में भी botanical garden का विशेष योगदान है। यद्यपि वानस्पतिक उद्यानों का विकास अत्यंत धीमी गति से हुआ है, अतः प्राचीन काल से ही मनुष्य ने अपने लिए उपयोगी पौधों को उद्यानों में उगाना प्रारंभ कर दिया था। उस समय ये अपने उस समय वह अपने भोजन, दवाइयाँ, ऑर्नामेंटल फ्लावर्स के लिए बगीचे लगाता था। प्राचीन भारतीय, चीनी, मिस्रवासी तथा यूनानी लोग मंदिरों के आसपास मेड़ हेतु ऑर्नामेंटल अथवा सजावटी पादप पौधे उगाते थे। वैज्ञानिक अध्ययन में प्रगति के साथ साथ ही इन गार्डन का महत्वपूर्ण अध्यापन कार्य में परिलक्षित होने लगा है।
बेबीलोन का हैंगिंग गार्डन विश्व के आश्चर्यों में से एक गिना जाता है। वर्तमान समय में लगभग 600 botanical garden हैं विश्व में पाए जाते हैं। विश्व में प्रथम botanical garden स्थापित करने का श्रेय लुका गिन्नी को जाता है। वे इटली में बोटनी के प्रोफेसर थे और इन्होंने पीसा इटली में पंद्रह में botanical garden स्थापित किया था। यह गार्डन वर्तमान में एग्जिस्ट नहीं करता है। इसके बाद ऑटो बोटेनिका पेडुआ विश्वविद्यालय के वानस्पतिक उद्यान की स्थापना प्रोफेसर बेनाफिडे ने जून उनतीस, पंद्रह को की थी, जो कि विश्व का सबसे प्राचीनतम botanical garden माना जाता है तथा उस समय से यह वर्तमान तक उसी जगह पर स्थापित है। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में विश्व में सबसे बड़ा एवं सुविख्यात एवं अद्वितीय उद्यान the royal botanical garden Kew England है। पादप वर्गीय के विद्यार्थियों के लिए क्यू वानस्पतिक उद्यान अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि बेंथम एंड हुकर ने अपने क्लासिकल ग्रंथ जेनेरा प्लांटेरम की रचना इसी उद्यान में की थी। और जैसा कि हम जानते हैं कि इन दोनों ने जेनेरा प्लांटेरम के माध्यम से एंजियोस्पर्म पौधों को क्लासीफाई करने के लिए एक सिस्टम भी दिया था। अतः आज भी क्यू botanical garden को विश्व की वानस्पतिक राजधानी अर्थात botanical capital of the world कहा जाता है अथवा गिना जाता है। विश्व के कुछ महत्वपूर्ण botanical gardens निम्न प्रकार से हैं। Royal botanical garden Kew England, दूसरा botanical garden Padua, third botanical garden Paris, चौथा botanical garden of Uppsala, next V L Komarov botanical institute Leningrad, next botanical garden of Heidelberg Germany और नेक्स्ट है British museum of natural history London. इसके अलावा बहुत सारे हैं, ये केवल प्रमुख या मेन मेन ही लिए गए हैं। इसके बाद हम आते हैं भारत के प्रमुख botanical gardens के बारे में। जो भारत में जो वानस्पतिक उद्यान है उन सब में जो पहला नंबर आता है, जो सबसे पहले जिसका नाम गिना जाता है, वो है royal botanical garden Sibpur Calcutta और Indian botanical garden Sibpur Calcutta. यह भारत का सबसे बड़ा और प्राचीनतम botanical garden है। पूर्व में इसे रॉयल botanical garden या कलकत्ता botanical garden से नाम से जाना जाता था। इस botanical garden की स्थापना जुलाई सत्रह सौ सत्तासी में हुगली नदी के पश्चिम तट पर ईस्ट इंडिया कंपनी के सैनिक अधिकारी कर्नल रॉबर्ट किड ने की थी। वे वे इस गार्डन के प्रथम अवैतनिक अधीक्षक थे। उस समय ईस्ट इंडिया कंपनी के वानस्पतिक उद्यान के नाम से जाना जाता था, परंतु वनस्पति शास्त्री होर्टो बोटेनिका कलकत्तानेसिस के नाम से जानते थे। कर्नल किड लगभग छः वर्ष तक इसके अधीक्षक रहे। इसके बाद में डॉक्टर विलियम रोक्सबर्ग इसके अधीक्षक बने, जो कि फादर ऑफ इंडियन बॉटनी कहलाते हैं। यह बोटेनिकल गार्डन लगभग दो सौ तिहत्तर एकड़ भूमि पर फैला हुआ है। यह बोटेनिकल गार्डन अब बीएसआई के नियंत्रण में है तथा डॉक्टर के विश्वास इसके प्रथम भारतीय अधीक्षक बने थे। डॉक्टर विलियम रोक्सबर्ग को भारतीय पौधों में बहुत रुचि थी। उन्होंने इस बोटेनिकल गार्डन में उगने वाले पौधों का एक कैटलॉग तैयार किया और इंडियन फ्लोरा भी लिखा एवं भारतीय पौधों के सुंदर रंगीन चित्र भी दिए जो आज भी सुरक्षित है, अर्थात आइकॉन्स के नाम से कहलाते हैं। रॉक्सबर्ग के बाद में डॉक्टर नाथानियल वालिच इस गार्डन के अधीक्षक थे। इनके कार्यकाल में ही सेंट्रल नेशनल हर्बेरियम की स्थापना हुई। अठारह सौ इकहत्तर में सर जॉर्ज किंग इसके अधीक्षक बने, जिन्होंने अठारह सौ चौंसठ में भयंकर तूफान से नष्ट हुई इस बोटेनिकल गार्डन को पुनर्जीवित किया था। 1890 में उन्होंने बीएसआई की स्थापना की थी। इस गार्डन में आगंतुक आगंतुकों के लिए एक विशेष जो आकर्षण है, लगभग 200 से 250 वर्ष पुराना एक बिग बनियान ट्री है। वर्तमान में इसकी लगभग जो शाखाएँ हैं वो पंद्रह हज़ार वर्ग मीटर में फैली हुई हैं। इसमें ग्यारह सौ बयालीस स्तंभ जड़ें या 1600 एरियल रूट्स हैं जिन पर इसकी शाखाएँ रुकी हैं, क्योंकि मुख्य स्तंभ अब नहीं है। इसकी ऊंचाई लगभग 100 फीट है। इसके अतिरिक्त एक बोटेनिकल इस बोटेनिकल गार्डन में विश्व के कई देशों के पंद्रह हज़ार से अधिक प्लांट स्पेसिमेन है। इसके अलावा यहाँ पर पाल्म हाउस भी है, ऑर्किड हाउस अलग बना हुआ है, कैक्टाई कलेक्शन अलग है, जेंट वाटर लिली एरिया अलग है, भाई कई सारे के जो मेडिसिनल प्लांट्स हैं वो भी यहाँ पर हैं। इसके अलावा कई इम्पोर्टेंट्स इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस के महत्वपूर्ण पौधे भी यहाँ पर स्थापित किए गए हैं। Cinchona, jute, flax, फेम्स, manila, vanilla, eucalyptus, tobacco, इटेक्स। दूसरा जो भारत का बोटेनिकल गार्डन है वो है राष्ट्रीय वानस्पतिक उद्यान लखनऊ, एनबीआरआई। पहले इसका नाम नेशनल बोटेनिकल गार्डन लखनऊ हुआ करता था, परंतु वर्तमान में इसका नाम परिवर्तित करके NBRI National Botanical Research Institute at Lucknow रखा गया है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में उस समय हुई की गई थी जब लोगों की रुचि आर्टेमिसिया मेरिटिमा नामक पौधे में हुई, क्योंकि इसमें सेंटोनिन नामक औषधि प्राप्त होती थी जो उस समय केवल सोवियत रूस से मंगाई जाती थी। उस समय कश्मीरी उद्योगपति राजा दयाकृष्ण कोल ने भारतीय बोटेनिस्ट से आग्रह किया कि वे इस दवाई का कोई अन्य स्रोत ढूंढे। अतः लखनऊ विश्वविद्यालय के तात्कालिक वनस्पति विज्ञानी डॉक्टर एस के मुखर्जी व श्री केन कोल ने औषधीय पौधों को उगाने के लिए राज्य सरकार ने सिकंदराबाग क्षेत्र में एक छोटा सा उद्यान दिया। उस समय यह उद्यान या गार्डन सिकंदराबाग के, के नाम से जाना जाता था या प्रसिद्ध था।
यह नाम नवाब वाजिद अली शाह ने अपनी प्रिय बेगम सिकंदर महल की याद में दिया था। वास्तविक रूप से सिकंदर बाग नवाब सद्दत अली खान ने लेड डाउन किया था, लेड आउट किया था तथा 1946 में बोटेनिकल गार्डन के रूप में स्थापित हुआ और प्रोफेसर के एन कोल इसके प्रथम निदेशक बने। जैसा कि कुछ वर्षों तक ये नेशनल botanical gardens गार्डन के नाम से जाना था, परंतु अब इसका नाम एनबीआरआई रखा गया है। वर्तमान में इसका जो प्रशासन है वो C S I R council of scientific and industrial research द्वारा किया जाता है। वर्तमान गार्डन और इसकी प्रयोगशाला गोमती नदी किनारे की सत्ताईस एकड़ भूमि में फैला हुआ है। यहाँ भी बहुत सारे आकर्षण हैं। रोजेरियम अलग बना हुआ है, पालम हाउस भी है, कैक्टस हाउस भी है, फर्म हाउस भी है। और यहाँ पर जो वैज्ञानिक जो एसोसिएट रहे हैं इस गार्डन से या इस एन बी आर आई से, डॉक्टर टी एन का खुसू साहब जो साइटोलॉजी पे थे, ए के नायर पेलानोलॉजी पे काम कर रहे थे, डॉक्टर मित्रा, डॉक्टर अहमद, काफ़ी सारे वैज्ञानिक यहाँ से जुड़े हुए हैं। इसके बाद में नेक्स्ट जो गार्डन है वो लोयड वनस्पतिक गार्डन है जो कि दार्जिलिंग में है। इसी तरह नंबर चार वानस्पतिक उद्यान Saharanpur, botanical garden at Saharanpur. Next है लाल बाग उद्यान बेंगलोर और मैसूर स्टेट बोटेनिकल गार्डन, जिसे कि हम जैसे कि नाम से लाल बाग के नाम से जानते हैं। बेंगलोर के पास लाल बाग की गणना विश्व के प्रमुख बोटेनिकल गार्डनों में की जाती है। यहाँ पर रोजेस और अन्य रेड फ्लावर के कारण से लाल बाग नाम दिया गया है। लाल बाग नाम हैदर अली ने 1760 में दिया था। मेजर वाग सत्रह सौ उनतीस से अठारह उन्नीस सौ तक का उनका जीवन चक्कर रहा है, जो इस बोटेनिकल गार्डन के निदेशक रहे हैं। प्रारंभ में इसका प्रशासन ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में रहा, परंतु 1831 में मैसूर राज्य में ब्रिटिश शासन होने इस, इसे वहाँ के मुख्य आयुक्त को सौंप दिया गया। यद्यपि डॉक्टर क्लिगॉर्न ने ही इसे अठारह सौ छप्पन में वास्तविक बोटेनिकल गार्डन बनाया, जबकि इस बोटेनिकल गार्डन का सर्वाधिक विकास जॉन कैमेरॉन के कार्यकाल में हुआ। वे अठारह में इसके अध्यक्ष थे। 1908 में यहाँ पर एक ट्रॉपिकल नर्सरी स्थापित की गई। स्वर्गीय राव बहादुर एस सी जयराजा इस बोटेनिकल गार्डन के प्रथम भारतीय निदेशक बने। वर्तमान में यह गार्डन लगभग 250 एकड़ भूमि में फैला हुआ है। अब इस, इसे अब एक हॉर्टिकल्चर एक्टिविटीज़ के केंद्र माना जा रहा है। यहाँ पर भी सीड टेस्टिंग, सोइल टेस्टिंग की सुसज्जित लेबोरेटरीज हैं। इसके अतिरिक्त grapes art, grapes, orchids, tree nursery, fruit nursery, pot garden, economic gardens और काफ़ी सारे अलग अलग जगह पर हर्बल गार्डन भी बना हुआ है। सौंदर्य के अतिरिक्त इसमें कई वनस्पति विज्ञान के महत्वपूर्ण अनेक पौधे हैं। इनमें ऑस्ट्रेलिया से, अफ्रीका से, उत्तरी और दक्षिण अमेरिका के से जो प्लांट्स हैं वो इंट्रोड्यूस किए गए हैं।
यहाँ विश्व के सभी देशों के लगभग आर्थिक महत्व के पौधों को उनका एक्लेमेटाइजेशन और मल्टीप्लिकेशन किया जा रहा है। इसी तरीके नेक्स्ट है राजकीय गार्डन शिलोंग, राजकीय उद्यान मसूरी, राजकीय उद्यान Nainital, F R I botanical garden at Dehradun, राजकीय उद्यान शिमला, शालीमार एंड निशात बाग श्रीनगर, मराठवाड़ा विश्वविद्यालय botanical garden औरंगाबाद, पंजाब विश्वविद्यालय botanical garden at Chandigarh, वानस्पतिक उद्यान कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जिन्होंने अपने botanical garden बना रखे हैं। इसी क्रम में वानस्पतिक उद्यान सागर विश्वविद्यालय एमपी, वानस्पतिक उद्यान जीवाजी विश्वविद्यालय ग्वालियर और नेक्स्ट है garden of Indian agriculture research institute New Delhi. इसके अलावा बहुत सारे छोटी छोटी जगह कॉलेजों ने और अन्य कई विश्वविद्यालयों ने भी अपने अपने लेवल पर अपने अपने लेवल पर botanical garden बना रखे हैं। नेक्स्ट अब हम आते हैं रोल ऑफ botanical gardens और इम्पोर्टेंस ऑफ botanical gardens. इन वानस्पतिक उद्यानों का क्या महत्व है, क्या इम्पोर्टेंस है, क्या रोल है। इसी क्रम में हम देखते हैं taxonomic studies. Botanical garden provided valuable information on various plant, local flora, bonsai, rare plant, it as a act as a outdoor laboratory for student and research. जो भी नवीन विद्यार्थी हैं, रिसर्चर्स हैं, अनुसंधान करता है, तो किसी भी एरिया की लोकल फ्लोरा की या इकोनॉमिक मेडिसिनल प्लांट्स की जानकारी उनको टैक्सोनॉमिकल स्टडीज के रूप में प्रोवाइडेड करता है। बोटेनिकल रिसर्च, जैसा कि हम जानते हैं, botanical supply, botanical garden supply wide range of plant specimen, seed, flower, fruit for botanical research. Third है conservation. Botanical garden conserve and propagate rare species and genetic diversity. जैसा कि हम जानते हैं कई जो पौधे विलुप्त हो चुके हैं या समाप्त किए हुए, तो हम वानस्पतिक उद्यानों में उनका कंजर्व और संरक्षण कर रहे हैं और प्रोपोगेट कर रहे हैं फॉर फ्यूचर और जेनेटिक डाइवर्सिटी के लिए। नेक्स्ट एजुकेशन, जैसा कि हम जानते हैं botanical garden they are supply for courses in local flora, horticulture, hybridization, plant propagation etcetera. These are educational program including workshop, training, session for teachers, student, naturalist, etcetera. Next है public services. The botanical garden help the public in identify the local और exotic plant specimen, provided instruction for home gardening, propagation of plants, supply plant resources through sale और एक्सचेंज।
नेक्स्ट है aesthetic and recreation, they attract people with have made gardening their hobby. Employment, they create job opportunity and large number of young botanist. जैसा कि हम जानते हैं कि ये रोजगार के क्षेत्र में botanical garden provided job opportunity large number of. आप हर एरिया में देखिए कि आपको वहाँ पर जॉब ये क्रिएट करते हैं और रोजगार उपलब्ध करवाते हैं। वनस्पतिक उद्यानों की उपयोगिता, जैसा कि हम जानते हैं botanical garden वानस्पतिक उद्यान एवं जो इनकी उपयोगिता है, इसके अंतर्गत सबसे जो महत्वपूर्ण है वो है स्थानीय फ्लोरा और मोनोग्राफ तैयार करने में। यानी कि किसी भी पर्टिकुलर एरिया की जो वेजिटेशन है, वनस्पति है, या किसी एक टैक्सोन की आप सिस्टमेटिक डिस्क्रिप्शन कर रहे हो या उसका स्टडीज़ कर रहे हो, तो वहाँ पर botanical गार्डन आपको महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं। नेक्स्ट है वानस्पतिक अनुसंधान के लिए, बोटेनिकल रिसर्च के लिए अगर आप काम कर रहे हो तो वहाँ पर भी botanical गार्डन आपको विशेष रूप से उनकी यूटिलिटी है। इसी तरह खाद्य पदार्थों, शोभाकारी और मेडिसिनल पौधों के बारे में सूचना देने में। नेक्स्ट, लिविंग प्लांट्स स्रोत के रूप में, विलुप्त एवं दुर्लभ जातियों की सुरक्षा में और प्रकृति के संरक्षण के लिए। इस प्रकार से जो वानस्पतिक उद्यान है वो बिल्कुल महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं और वैज्ञानिक और वानस्पतिक जो ज्ञान है, अनुसंधान है, जो नवीन जो स्रोत उनमें उनमें महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं।